So hey guys what is up and welcome back to my channel. कैसे हो सैको फैम? सो गाइस आज का जो व्लॉग है, इस व्लॉग में जा रहा हूँ George Everest की ओर, जो कि एक मस्ट विजिट प्लेस है। अगर आप देहरादून, मसूरी या उत्तराखंड की किसी भी सराउंडिंग में आ रहे हैं और इस साइड को निकल रहे हैं तो आपको George Everest जाना बनता ही बनता है। और यही नहीं गाइस, George Everest जाते हुए जो भी मोस्ट पॉपुलर चीज़ें रास्ते में आती है वहाँ कैसे जाना है वो भी आपको दिखाऊंगा। उसी के रास्ते में, कोई आपको किसी और रास्ते से कहीं नहीं जाना है। जैसे कि रास्ते में आता है हमारा नाग मंदिर, Lambhi Dhar Mines, जो कि एक बहुत पॉपुलर स्पॉट है और उसको मैं अच्छे से भी कवर करने वाला हूँ। बट आपको यहाँ से ओवरव्यू दिखाऊंगा गाइस, व्यूज़ देखोगे ना आप, मतलब मेस्मराइजिंग व्यूज़ है भाई, मज़ा आ जाएगा, मज़ा। तो भाई लोग वीडियो को एंड तक देखना और एक लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है, ठीक है ना, कर देना। सो गाइस चलते हैं आप बिना टाइम वेस्ट करें हमारे George Everest की तरफ। सो गाइस जैसे आप George Everest Dehradun से जा रहे होंगे तो आपको मसूरी से पाँच सात किलोमीटर पहले ही लेफ्ट में एक हाथी पाँव का कट दिखेगा। आपको उस कट से लेफ्ट ले लेना है। बाहर बहुत बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए हैं, आप उस कट से लेफ्ट ले लेना और वो वाली रोड पकड़ लेना। जैसे कि आप यहाँ पे व्यूज़ देख ही पा रहे होंगे, बहुत ही प्यारे व्यूज़। किसी भी टाइम आप सीज़न के चले जाइए, यहाँ पे हमेशा आपको देखेंगे। थोड़ा कभी धूप वगैरह हो रही हो तो तब अवॉइड करना, बट जब मौसम अच्छा लगे तो ज़रूर यहाँ पे विजिट करना इस वाली रोड से। और डायरेक्ट मसूरी से ना ही जाना क्योंकि वो रास्ता लंबा ही पड़ता है और उस वाले रास्ते में काफ़ी दिक्कतें भी आती हैं। और बाकी मैं गूगल मैप्स की लोकेशन आप लोगों को दे दूँगा, अगर आप यहाँ पे नए हैं तो ऑफलाइन मैप ज़रूर डाल लेना क्योंकि ऊपर सिग्नल नहीं आते हैं। तो गाइस जैसे ही अब हम इस रोड पे और आगे जाते रहेंगे तो सबसे पहला स्पॉट जो George Everest के रास्ते में हम लोगों को देखने को मिलता है वो आता है नाग मंदिर। गाइस मैं बचपन से रहता हूँ और मैंने आज तक नाग मंदिर का भी विजिट नहीं किया। मेरे को लगता था बहुत सारी सीढ़ियाँ, बहुत नीचे उतरना पड़ेगा और George Everest से आके हम इतना थक जाते थे कि हम कभी जा ही नहीं पाते थे। बट आज तुम्हारा भाई जाएगा, तुम्हारे को भी दिखाएगा बहुत मस्त व्यू अंदर से, क्या नज़ारे दिखते हैं। सो चलते हैं फटाफट से सीधा नाग मंदिर की ओर। अब तो बोलो नाग देवता की जय। गाइस इस टेंपल को जनरली वो लोग वर्शिप करते हैं जो कि शिव जी के बहुत बड़े भक्त होते हैं। नाग यानी कि स्नेक, जो कि शिव जी की गर्दन में होता है, उसी नाग की यहाँ पे पूजा होती है। जनरली यहाँ पे जो भीड़ भड़ाका होता है या फिर यहाँ फेस्टिवल जो ऑर्गेनाइज होता है वो नाग पंचमी के टाइम पे होता है। एंड यहाँ से व्यूज़ की बात करें तो यहाँ से व्यूज़ बहुत ही ज़्यादा सुंदर, एक साइड पे आपको देहरादून दिखेगा और एक साइड पे आपको मसूरी दिखेगा, जैसा कि आप देख भी पा रहे होंगे यहाँ पे अभी। तो गाइस चलते हैं फटाफट से मंदिर की ओर और, जैसे ही हम मंदिर एंटर करेंगे तो यहाँ पे आजकल नवरात्र चल रहे थे, जिस टाइम पे मैंने विज़िट करा तो यहाँ पे नवरात्रों के कारण भी बहुत ज़्यादा भीड़ उमड़ी हुई थी और यहाँ पे शायद कोई शादी वगैरह का प्रोग्राम भी हो रहा था जिसकी डेकोरेशन चल रही थी। तो जैसे ही हम लॉबी से अंदर एंटर करेंगे तो आपको लेफ़्ट साइड में पूरे मंदिर से जब आप देखेंगे तो आपको पूरा का पूरा मसूरी दिखेगा मंदिर की साइड से। एंड उसके बाद एंटर होते ही सबसे पहले आपको जय माँ दुर्गा मंदिर दिखेगा। वहाँ से आप राइट साइड में देखेंगे तो आपको नाग मंदिर दिखेगा और यहाँ पे नाग जी की बहुत अच्छी आकृति भी दिखने को मिलेगी। चलते हैं थोड़े से और आपको व्यूज़ दिखाऊं जो यहाँ पे एक्चुअली मंदिर से दिखते हैं, तो वो देखिए आप और एंजॉय कीजिए।
चले गए गाइस अब यहाँ से हम वापस अपने मंदिर से बाहर और हमारे डेस्टिनेशन George Everest की ओर। बट George Everest जाने से पहले हमारे को एक और डेस्टिनेशन जो रास्ते में दिखेगी और बहुत ही सुंदर डेस्टिनेशन जो हमारे को दिखेगी वो होगी Lambhi Dhar Mines. वहाँ भी मैं आपको ऊपर से आपको व्यू दिखाऊंगा Lambhi Dhar Mines का। पूरी वीडियो Lambhi Dhar Mines की जल्दी ही डालूंगा, तो उसके लिए भी बने रहना चैनल पे और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अब यहाँ से आप व्यूज़ देखिएगा इस क्या व्यूज़ देखते हैं यहाँ से रास्ते में, क्या आपको बादल देखने को मिलते हैं, क्या आपको सड़क देखने को मिलती है, मज़ेदार। और जब मेरे को एक चीज़ और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना गाइस कि क्या यहाँ पे जब ये शॉर्ट्स आते हैं तो मैं वहाँ पे म्यूज़िक डालूँ या फिर मैं अपना बोलते ही रहूँ। ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन मेरे माइंड में हमेशा से रहता है, तो प्लीज़ मेरे को आप कमेंट करके बताना कि आप यहाँ पे क्या चाहते हैं, कि मैं बोलता रहूँ या फिर बैकग्राउंड में हल्का सा म्यूज़िक डालूँ या फिर क्या। सो गाइस बातें करते करते हमारे को पता ही नहीं चला कब हम Lambhi Dhar Mines के बहुत करीब पहुंच गए। और अप्रॉक्सीमेट टाइम अगर मैं आप लोगों को बताऊं George Everest पहुंचने का तो आपको डेढ़ से दो घंटे लगेंगे George Everest पहुंचने में। पर अब आप यहाँ से व्यू देखिएगा इस Lambhi Dhar Mines का, Lambhi Dhar Mines की हिस्ट्री, Lambhi Dhar Mines के बारे में सारी चीज़ें अगले वीडियो में श्योरली कवर करूँगा, जिस वीडियो में Lambhi Dhar के बारे में सब कुछ और Lambhi Dhar Mines के अंदर तक जाके आप लोगों को दिखाऊंगा। और कहा जाता है कि ये इंडिया की सेकेंड हॉन्टेड प्लेस भी है, तो उसको भी डिस्कवर करेंगे क्या ये सही में है कि नहीं है। वैसे मैं पहले भी विजिट कर रखा है बट तब मैं वीडियो नहीं बनाता था, तो अब वीडियो स्पेशल बनाने के लिए ज़रूर विजिट करूँगा। और व्यू देखिएगा, इस बादल देखिए कैसे निकल रहे हैं उसके ऊपर से। सो I hope आपको भी मज़ेदार लग रहा हो। चलो फटाफट से चलते हैं गाइस George Everest की और हमारी फाइनल डेस्टिनेशन इस वीडियो की, जो कि इन सबसे बहुत ज़्यादा सुंदर जगह है और अब रिकन्स्ट्रक्ट भी हो चुकी है। रिकन्स्ट्रक्शन के बाद और भी ज़्यादा सुंदर हो चुकी है। George Everest जाते हुए भी यही सेम रोड हमारे को दिखेगी, बट जैसे ही हम George Everest पहुँचेंगे तो यहाँ पे एक साइड में Green लैंड टाइप एक बहुत बड़ा ग्रास फील्ड दिखता है, जो कि एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है, समथिंग लेपर्ड फार्म्स करके उन लोगों की। बट जो आप ये देख रहे हैं नीचे बैरिकेशन, इस बैरिकेशन से हम ऊपर जाते हैं सीधा और हमारे को ऑलमोस्ट यहाँ पे दो किलोमीटर, डेढ़ दो किलोमीटर का ट्रैक करना पड़ता है पैदल George Everest के मेन स्पॉट पे पहुँचने के लिए। और ट्रस्ट मी, मतलब पूरा वर्थ it होता है फॉर the view जो George Everest के बेस पॉइंट से आता। सो यहाँ आके फिर यहीं पे फ़ोटो खिंचा के वापस मत चल जाना। ऊपर बहुत सारे मैगी पॉइंट्स वगैरह बन रखे हैं और नई चीज़ें जैसे hot air balloon, helicopter ride भी अब स्टार्ट होने वाली है। हेलीकॉप्टर राइड भले ही पहले से और अभी भी हो रही है, but hot air balloon within next month यानी कि नवंबर 2022 तक स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। और चढ़ने में हम सभी लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, तो लकीली हमारे को वहाँ पे एक टेंपो वाला मिल गया और हमने उससे लिफ्ट ले लिया। अगर आप भी George Everest विजिट करें तो आप भी लेना, अगर खाली होगा तो आप लोगों को भी बैठा लेगा और ऊपर तक जहाँ से भी आप मिलोगे वहाँ तक छोड़ आएगा। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी अब स्टार्ट कर दिए हैं लोगों ने, तो आप इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन चार्ज होता है नीचे से ऊपर छोड़ने का, और ऊपर से नीचे फिर हंड्रेड रुपीज़ दोबारा से चार्ज होता है ऊपर से नीचे छोड़ने का। तो आप वो भी यूज़ करके इस चढ़ाई ढलान पे उतर सकते हैं।
मैगी पॉइंट्स की बात करें तो बहुत सारे छोटे छोटे मैगी स्टॉल जहाँ खाने पीने को सब कुछ मिलता है, रास्ते में भी दिखते हैं वो और ऊपर भी दिखते हैं। और यहाँ पे George Everest के कैंप वाला एरिया भी आता है। सो गाइज, अब आप जो ये देख रहे हो अपने लेफ्ट हैंड साइड पे, ये एक छोटा सा कैफ़े प्लस यहाँ पे camping के लिए दो तीन कैंप्स रखे हुए हैं जहाँ पे आप आके रात में रुक सकते हैं और मज़े मार सकते हैं। और इसी के साथ हमारी टेंपो वाली जर्नी ख़त्म हो चुकी थी और यहाँ पे एक नया बेस कैंप खुला था, एवरेस्ट बेस कैंप करके, जो बहुत ही सुंदर बनाया हुआ था। It is basically a cafe जो यहाँ बनाया हुआ था और इसका नाम रखा हुआ था पार्क कैफ़े, जो कि एवरेस्ट बेस कैंप के नाम से भी यहाँ पे जाना जाता है। और इसकी बात करें तो गाइस बहुत ही ज़्यादा सुंदर, जैसा कि आप देख ही सकते हैं, बहुत ही सुंदर ये बना रखा है। अंदर का पूरा व्यू आपको मैं अभी दिखाऊंगा। खाने पीने का यहाँ पे अच्छा मिलता है, ऊपर मैगी पॉइंट से, बट यहाँ पे ऑथेंटिक आपको अगर बहुत तेज़ भूख लगे तो आप यहाँ पे खा सकते हैं। फ़ोटोज़ खिंचाने के लिए यहाँ पे स्विंग और वहाँ रेस्ट करने के लिए झूला और बैठने के लिए भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बनाई हुई हैं। चलते हैं अंदर की साइड, ये रहा मैं अंदर जाता हुआ, आप भी देखिए। अंदर से बात करेगा इस तो अंदर से बहुत ही ज़्यादा कोजी वाइब्स है, अच्छा माहौल है अंदर बैठने हैं। खाना वगैरह हमने कुछ ट्राई नहीं करा तो मैं कह नहीं सकता ये खाना बहुत अच्छा होगा या बहुत गंदा होगा, बट दिखने से अच्छा लग रहा तो हो सकता है शायद खाना अच्छा हो, बट अगर आपने ट्राई करा हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमने ट्राई करा और बढ़िया खाना है। चलते गए जब सीधा थोड़ा सा और ऊपर George Everest के बेस, और जैसा कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे helicopter ride, air hot air balloon और गायरोकॉप्टर भी बहुत जल्दी ऑन होने वाला है। दो चीज़ें तो ऑन हो चुकी हैं मेरे ख्याल से, गायरोकॉप्टर और हेलीकॉप्टर की राइड्स होती हैं और साथ ही में अब बहुत जल्दी हॉट एयर बैलून की राइड्स भी होने वाली हैं। सो अगर आप इनमें से कुछ भी चाहते हो तो आप यहाँ के कर सकते हैं वो राइड्स भी। और हाँ, अगर वीडियो में यहाँ तक आ गए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करके बताना कि हाँ यार वीडियो कैसी लग रही है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। हम चलते हैं सीधा व्यू की तरफ George Everest के बेस से मैं आपको व्यू दिखाने वाला हूँ in the count of three two one and the view is. So guys, ये है हमारा व्यू पॉइंट जो कि one of the best view point कहा जाता है फ्रॉम George Everest. जो सामने आपने ये पहाड़ी देखी थी उस पहाड़ी तक का ट्रैक भी होता है यहाँ। तो अगर आप ट्रैक के शौकीन हैं तो आप ट्रैक बिल्कुल कर सकते हैं। ज़्यादा हार्ड ट्रैक नहीं है, दो ढाई तीन किलोमीटर का ट्रैक है और अब तो रास्ता भी बहुत अच्छा कर दिया है। एंड मैं भी अपनी नेक्स्ट वीडियो में फुल ट्रैकिंग के साथ वाली वीडियो भी डालने वाला हूँ George Everest की, तो इसीलिए चैनल को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। आपको वीडियो का क्या बेस्ट पार्ट लगा वो भी हमारे को बता देना और क्या कुछ इम्प्रूवमेंट हो सकता है या नहीं वो भी हमारे को ज़रूर से बताना। बाकी thank you so much everybody जिसने भी यहाँ तक ये वीडियो देखी है। Thank you so much for the lovely support that you have given me guys. See you in the next video. तब तक के लिए टेक केयर।